नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे RUHS nursing की सेकंड राउंड काउंसलिंग की प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुकी है। तो आपको सेकंड राउंड काउंसलिंग की प्रोसेस है वो किस तरीके से आगे बढ़ानी है, आपको स्टेप बाय स्टेप सारी डिटेल्स में इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को आप शुरू से अंत तक ज़रूर देखिए। इस वीडियो को देखने के बाद में दोस्तों आप अपने लेवल पे सेकंड राउंड काउंसलिंग है वो कर सकते हैं। इसमें केवल आपको कॉलेज चॉइस फिल करनी है। आप अपने मोबाइल से भी सेकंड राउंड काउंसलिंग की प्रोसेस वो कंप्लीट कर सकते हैं। जो भी मैं इंस्ट्रक्शन आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ आपको स्टेप बाय स्टेप उनको फॉलो करना है। आपको किसी की हेल्प की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप अपने मोबाइल में ही अपने लेवल पे ही सेकंड राउंड काउंसलिंग की जो प्रोसेस है उसको कंप्लीट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, सेकंड राउंड काउंसलिंग से रिलेटेड आपके मन में काफ़ी सारे सवाल भी आ रहे हैं, तो उनका मैं आपको एक सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा। जैसे ही कुछ अभ्यर्थी पूछ रहे हैं कि सर हमें क्या फिर से फीस जमा करवानी होगी, हमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है इसका, तो मैं डिटेल वीडियो आपको इसका जल्द ही प्रोवाइड करवा दूंगा। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है तो आपको नोटिफिकेशन वीडियो का प्राप्त हो जाएगा। और मैं यही चाहता हूं दोस्तों कि आपको किसी की हेल्प नहीं लेनी पड़े, आप अपने बेस पे अपने लेवल पे ही सारी चीज़ें सेल्फ डिपेंडेंट अगर व्यक्ति रहता है तो उससे खुद में भी कॉन्फिडेंस रहता है और सारी चीज़ें वो खुद ही कर लेता है। तो उसका हर एक चीज़ में जो सफलता है या किसी और चीज़ में मान के चलिए तो वो कभी भी निराश नहीं होता है। तो ये जो काउंसलिंग प्रोसेस है उसको किस तरीके से करना है स्टेप बाय स्टेप मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो आइए दोस्तों चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे और जो इंस्ट्रक्शन मैं आपको बता रहा हूँ बस उनको आपको फॉलो करना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको RUHS की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आना है। उस पर आने के लिए आपको यहाँ पे ये लिंक शो कर रहा होगा R U H S R S J dot O R G, ये लिंक आपको शो कर रहा होगा। तो ये लिंक आप डाल सकते हैं यू आर एल में, ये यू आर एल बार है तो इसमें आप ये लिंक डालना है आपको R U H S R S J dot O R G. तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे और आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। दोस्तों ये इंटरफेस आपके सामने आएगा। इस इंटरफेस में आप जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे स्क्रॉल अप होते हुए काफ़ी सारे लिंक आपको दिखाई दे रहे हैं, information regarding technical issue online examination portal. तो यहाँ पे ये कुछ जो टेक्निकल इश्यूज हैं वो शो कर रहा है। यहाँ पे RUHS admission two twenty allotment या काउंसलिंग शेड्यूल राउंड टू का यहाँ पे शो कर रहा है। तो आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। अब इस लिंक पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे RUHS admission twenty twenty allotment या काउंसलिंग शेड्यूल राउंड सेकंड का यहाँ पे दिखाई देगा। तो जो क्लिक टू ऑनलाइन पोर्टल जो नीचे वाला लिंक है, ये क्लिक टू ऑनलाइन पोर्टल, ये नीचे वाला लिंक आपको इस पर क्लिक करना है। आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप जो लॉगिन पोर्टल है वहाँ पे पहुँच जाएंगे। ये लॉगिन पोर्टल आप जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे BSc nursing, post basic BSc nursing सारे कोर्सेज यहाँ पे शो कर रहे हैं। और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है काउंसलिंग का, यहाँ काउंसलिंग के लिंक शो कर रहे हैं। आपने जिस कोर्सेज में आपको सेकंड राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट लेना तो उस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे अभी हम एग्जांपल के तौर पे बीएससी नर्सिंग की जो सेकंड राउंड काउंसलिंग प्रोसेस उसमें पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं तो ये लिंक है सेकंड राउंड काउंसलिंग की प्रोसेस का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों ये पोर्टल आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे ऊपर आप स्क्रॉल अप करेंगे तो स्क्रॉल अप करते समय आपको यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन शो करेंगे कि आपको किस तरीके से क्या प्रोसेस करनी है। सेकंड राउंड में जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो उनको कॉलेज चॉइस फिल करने का ही आएगा, और बाकी जिन्होंने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं किया था और जो बिल्कुल फ्रेश स्टार्टिंग कर रहे हैं, फीस भी जमा नहीं करवाई थी, तो उनके लिए यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। अब इन इंस्ट्रक्शन के बेसिस पे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ आपको एग्ज़ाम जो कोर्स आपने लिया है वो आपको सिलेक्ट करना है। अब जैसे यहाँ से बीएससी नर्सिंग फोर इयर्स का कोर्स है उसको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड आपको इंसर्ट करने हैं। यूज़र नेम आपको इस कॉलम में इंसर्ट करने हैं और पासवर्ड आपको इस कॉलम में इंसर्ट करने हैं। इसके बाद में ये वाला जो कैप्चा कोड है दोस्तों, कुछ अभ्यर्थियों को इसके बारे में पता नहीं होता है, तो ये कैप्चा कोड है। इस कैप्चा कोड को यहाँ पे enter the text shown in the in above image, तो यहाँ पे इस वाले बॉक्स में इस कैप्चा कोड को बिल्कुल एज it is जैसा इसमें दिया गया है वैसा आपको इसमें फिल करना है। इसमें जैसे ही फिल करने के बाद में ये नीचे लॉगिन वाला बटन आपको शो कर रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको केवल मैनेज चॉइस का ऑप्शन आपको शो करेगा, क्योंकि जो अभ्यर्थी है मेरे पास, जैसे ये अभ्यर्थी हैं सीता चौधरी, तो इनकी यहाँ पे डिटेल्स की ईमेल आईडी शो कर रही है और यहाँ पे मैनेज चॉइस का ही ऑप्शन आ रहा है, क्योंकि इन्होंने फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया था और फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में इन्होंने पाँच सौ रुपये की जो काउंसलिंग फीस है उसका चालान कटवा के इन्होंने सबमिट की थी उसकी डिटेल्स। तो उसके बाद में मैनेज चॉइस किया था और मैनेज चॉइस में आपको कॉलेज चॉइस फिल करनी है। कॉलेज चॉइस दोस्तों आप सभी अभ्यर्थियों को फिल करनी है। कुछ अभ्यर्थी मन में ये सोच रहे हैं कि सर हमने पिछली बार भी फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में भी कॉलेज चॉइस फिल कर थी, तो क्या उन्हीं कॉलेजेस में से हमें फिल करनी होगी? नहीं दोस्तों, यहाँ पे मैनेज चॉइस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो जितनी भी RUHS के अंडर में कॉलेजेज हैं जितनी भी, तो उन कॉलेजेस की सारी कॉलेज की लिस्ट आ जाएगी। उनमें से आप कोई भी कॉलेज है वो चूज़ कर सकते हैं, उनको फिल कर सकते हैं, सारी कॉलेज की लिस्ट आएगी। जैसे आपने पिछले टाइम आपने दस कॉलेज फिल की थी, लेकिन इस टाइम आप बढ़ाना चाह रहे हैं तो आप कितनी भी बढ़ा सकते हैं। पिछले टाइम आपने जैसे मान के चलिए कि पाँच कॉलेज फिल की थी, लेकिन अब की बार आप पूरी ही कॉलेज फिल करना चाहते हो वो पूरी भी रख सकते हैं। आपने पिछले टाइम पचास कॉलेज फिल फिल की थी फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में, लेकिन अब की बार आप पाँच ही करना चाहते हो, आप कम भी कर सकते हैं। तो ये कोई वो नहीं है। पिछली वाली जो आपने फर्स्ट काउंसलिंग में फिल की थी वो यहाँ पे बिल्कुल भी शो नहीं करेगी, वो डेटा आपका यहाँ से रिमूव कर दिया गया है। यहाँ आपको बिल्कुल फ्रेश कॉलेज है वो चूज़ करनी है, बिल्कुल फ्रेश। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और जिन अभ्यर्थियों ने अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया तो वो उनको यहाँ पे जो फीस डिपॉजिट वाला है वो ऑप्शन आएगा। यहाँ पे डिटेल्स आपको फिल करनी होगी। इसके रिगार्डिंग मैंने आपको पहले ही वीडियो प्रोवाइड करवा दिया है, तो जिन अभ्यर्थियों ने अभी तक पार्टिसिपेट भी नहीं किया एक बार भी, तो वो मेरा पिछला वीडियो ज़रूर देखिए, उसमें आपको सारी डिटेल्स में जानकारी प्राप्त हो जाएगी। अब जैसे यहाँ पे इन जो सीता चौधरी है, यह अभ्यर्थी इनके द्वारा फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में फ़ीस डिपॉजिट करवाई गई है। इन्होंने रिपोर्टिंग भी करवाई, इनको कॉलेज अलॉट हो गया था, इन्होंने रिपोर्टिंग भी करवाई है। और रिपोर्टिंग करवाने के बाद में अब ये अपवर्ड अपग्रेडेशन या अपवर्ड मूवमेंट करवाना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे कहीं भी यस और नो का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। यस और नो का मतलब ये है कि जो काउंसलिंग प्रोसेस थी उसमें गाइडलाइन में दिया गया था कि आपका यस और नो आएगा, बाय डिफ़ॉल्ट यस रहेगा, लेकिन यहाँ कुछ भी यस और नो का ऑप्शन नहीं है। यस और नो का मीन्स ये है कि अगर आप इसमें कोई भी कॉलेज चॉइस फील नहीं करते हैं तो इसका मतलब ये माना जाएगा कि आप अपवर्ड मूवमेंट नहीं करवाना चाहते, अपग्रेडेशन नहीं करवाना चाहते। तो आपको जो फर्स्ट राउंड में जो कॉलेज मिली है वो आपकी वही कॉलेज रहेगी, आप चेंज नहीं करना चाहते तो आपको इसमें कोई भी कुछ भी नहीं करना है। अगर आप अपग्रेडेशन करवाना चाहते हैं तो आप मैनेज चॉइस पे क्लिक करके आप अपनी जो कॉलेज है वो चूज़ कर सकते हैं। आप चाहे कितनी भी कॉलेज हो, अपने मन में जितनी है उतनी फील कर सकते हो। मन में आए मतलब कि जो लिस्ट में दे रखी है केवल उन्हीं में से ही आप चाहे तो जो लिस्ट में दे रखी है वो सारी की सारी कॉलेज है आप फिल कर सकते हो। तो काफ़ी सारे अभ्यर्थियों के मन में ये भी था कि सर हम हमें फर्स्ट राउंड जो काउंसलिंग होती है उसमें कॉलेज मिल गया है, हम उससे सेटिस्फाई हैं, अपग्रेड नहीं करवाना चाहते। तो दोस्तों उन्हें कुछ भी नहीं करना है, उनका जो जैसे कॉलेज अलॉट हुआ है वो एज it is वैसा का वैसा ही रहेगा, उन्हें किसी भी तरह की कोई टेंशन नहीं लेनी है। अब दोस्तों यहाँ पे मैनेज चॉइस पे क्लिक करना है। अब मैनेज चॉइस पे जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको ये कॉलेज की लिस्ट है वो दिखाई दे रही है। ये सारी कॉलेज की लिस्ट है, जितनी भी कॉलेज की लिस्ट है इन यहाँ पे ये दिखाई दे रही है। अब ये जो अभ्यर्थी इनको जो कॉलेज अलॉट हुई है दोस्तों और रिपोर्टिंग इन्होंने करवाई है, तो वो ये कॉलेज इनको कोटा की कॉलेज मिली थी, यहाँ पे इन्होंने रिपोर्टिंग भी करवाई है। अलॉटेड कॉलेज का यहाँ पे आपको शो करेगा। अब आपको कौन सी कॉलेज फिल करनी है, अब जैसे ये अभ्यर्थी हैं तो इन्हें केवल जोधपुर की कॉलेज ही चाहिए, क्योंकि कोटा इनके जो होम डिस्ट्रिक्ट वहाँ से काफ़ी दूर पड़ता है, तो वहाँ ये नहीं लेना चाहते, तो इन्हें केवल जोधपुर की कॉलेज ही चाहिए। तो ये जोधपुर की कंप्लीट सारी की सारी जितनी भी कॉलेजेस है ये फिल करेंगे। तो अभी जैसे जोधपुर की जितनी भी कॉलेज है दोस्तों, तो वो मैं सारी की सारी यहाँ पे फिल कर देता हूँ। तो दोस्तों आप जैसा कि देख पा रहे हैं, मैंने इनके लिए ये जोधपुर की जितनी भी कॉलेजेस हैं वो फिल कर दी है। अब आपको जैसे इनका रीअरेंज करना है, आपको कोई सी भी कॉलेज है इनमें से आपको जैसे टॉप में कौन सी कॉलेज रखनी है। अब यहाँ पे एस एन मेडिकल कॉलेज है, तो ये S N medical college government college है, लेकिन गवर्नमेंट कॉलेज के चांसेस वैसे बहुत कम रहते हैं। और एस एन मेडिकल कॉलेज की अगर बात करें दोस्तों तो इसमें सीटें भी काफ़ी कम खाली रही है। यहाँ पे टोटल 40 सीट थी, 40 में से 37 सीट हैं वो बुक हो चुकी है। यहाँ पे केवल तीन ही सीट वैकेंट है, तीन ही सीट खाली है। तो इसको टॉप प्रायोरिटी पर रखने से कोई सेंस नहीं निकलता, तो इसको सबसे नीचे रखूँगा। और इससे ऊपर वाली जिनमें ज़्यादा सीट खाली है, अब जैसे बात करें श्री राम सिंह बिश्नोई कॉलेज है तो वहाँ पे सीट ज़्यादा खाली है तो उसको टॉप प्रायोरिटी में रखूँगा। तो इस तरीके से आप खुद भी एनालिसिस करके दोस्तों जो कॉलेज चॉइस है उसको फिल कर सकते हैं, इनको रीअरेंज कर सकते हैं। बस आपकी रीअरेंज और कॉलेज चॉइस फिल करने पे ही आपकी सीट है वो डिपेंड करती है। अब आप ऐसे ईगो हर्ट करने वाली चीज़ में लेते हो कि नहीं मैं तो ऐसे ही फिल कर दूंगा, मेरे को तो एक भी कॉलेज मिल जाएगी, कोई सी भी मिल जाएगी, तो दोस्तों उस चक्कर में आपने शायद मेरे को ये लगता है कि फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में वही गलती की थी, इस वजह से आपको फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में सीट अलॉटेड नहीं हुई। तो इनके लिए मैंने जोधपुर की जो भी कॉलेजेस थी वो फिल कर दी। अब इनको रीअरेंज करके दोस्तों मैं रीअरेंज कर दूंगा। इस तरीके से आपको ये कॉलेज आपको फिल करनी है। अभी इनके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना। ये आपने कॉलेज चॉइस फिल कर दी, यहाँ पे कोई सेव या सबमिट का कोई भी कहीं भी आपको बटन शो नहीं करेगा, केवल आपको कॉलेज चॉइस फिल करनी है। कॉलेज चॉइस फिल करने के बाद में आप चाहो तो इस पेज को क्लोज कर सकते हो, और क्लोज नहीं करना चाहो तो दोस्तों यहाँ पर आपको लॉग आउट का बटन दिखाई दे रहा होगा, बस केवल आपको लॉग आउट के बटन पे क्लिक करना है। इस लॉग आउट के बटन पे क्लिक करते ही दोस्तों आपका ये से ऑटोमेटिक ही ये सेव रहेगा, लेकिन ये सेव और सबमिट ऑटोमेटिक ही रहे होगा आपका 15 मार्च को ये ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगा। तो आपको सेव और सबमिट वाले पे भी टेंशन नहीं लेनी है, केवल आपको कॉलेज चॉइस फिल करनी है। और जितनी ज़्यादा संख्या में फिल कर सकते हो दोस्तों तो उतनी ज़्यादा संख्या में फिल करो। अब मैंने जैसे यहाँ पे जोधपुर डिस्ट्रिक्ट की कॉलेज फिल की, क्योंकि इनके दिमाग में यही कि मुझे केवल जोधपुर की चाहिए, इन्हें कोटा की मिली है, कोटा की दूर है। अगर इनको जोधपुर की कोई कॉलेज मिल जाती है तो वो वेल एंड गुड है, अगर नहीं मिलती है तो ये कोटा की कॉलेज से भी सेटिस्फाई हैं। तो दोस्तों उन, उससे भी इन्हें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये वाली बात थी दोस्तों। और मैंने आपको किस तरीके से काउंसलिंग प्रोसेस आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं, किसी भी डिपेंड नहीं होना है। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कोई भी इश्यू आ रहा है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या इंस्टाग्राम टेलीग्राम आईडी पे मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया दोस्तों आप लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।